Dear friends, welcome to NJ study point. आज है analogy test का पार्ट थ्री, ठीक है। तो इसमें जो तैंतालीसवां क्वेश्चन है वो हमारा पहला क्वेश्चन बनेगा पार्ट थ्री का, ठीक है। इसमें देखिए जो ये क्वेश्चन है, देखिए एसएससी के भी हैं, ठीक है, यहाँ एसएससी जेई की भी एग्जाम के भी हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि पहले देखना है कि किस प्रकार से एक दूसरे से मिलते हैं, आगे वाला भी उसी प्रकार से मिलेगा। समानु समानुपात का मतलब होता वही है, ठीक है, जो इनके बीच संबंध है वही इसके और नेक्स्ट वाले के बीच संबंध होना चाहिए, ठीक है। जैसे इसमें है मोतियाबिंद आंख से रिलेटेड है, तो निमोनिया कहाँ से, निमोनिया हमारे फेफड़े से रिलेटेड है, ठीक है। सेकंड है आंख निकट दृष्टि दोष, यानी आंखों में कौन सा दोष होता है, निकट दृष्टि दोष। तो दांतों में कौन सा दो, दोष होता है, दांतों में होता है हमारा पायरिया रोग रोग, ठीक है। नेक्स्ट है थर्मामीटर तापमान, थर्मामीटर क्या करता है, हमारा तापमान मापता है, तो ओसिपोमीटर हमारा क्या मापता है, ठीक ठीक है। तो आंख सॉरी थर्मामीटर है तापमान मापता है, तो ओसिपोमीटर हमारा क्या मापता है, जो हमारा मानचित्र होता है उसकी जो रेखाएं होती है उनको मापने का काम करता है। तो ओसिपोमीटर किससे संबंधित होगा, रेखा से, ठीक है। नेक्स्ट है फोर्टी सिक्स, यानी कि फोर्थ क्वेश्चन है, विषाणु चेचक से होता है, सॉरी चेचक किससे फैलता है, विषाणु से। तो जीवाणु से क्या फैलता है, जीवाणु से फैलता है हमारा, तो जीवाणु से हमारे टाइफाइड फैलता है, ठीक है। विषाणु से चेचक फैलता है तो जीवाणु से टाइफाइड फैलता है। नेक्स्ट है आम एक फल है, आम फल है तो आलू क्या है, आलू एक तना है दोस्तों, ठीक है। अगला है कुर्सी फर्नीचर तो फोर्क, ठीक है। कुर्सी से क्या बनता है, फर्नीचर बनता है, तो फोर्क से क्या बनता है, ठीक है, यानी कि जो फर्नीचर के अंतर्गत क्या आता है, कुर्सी वगैरह सब आते हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार कटलरी, फोर्क से रिलेटेड क्या है, कटलरी, कटलरी के अंतर्गत क्या आते हैं, फोर्क्स जैसे वस्तुएं आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है पुस्तक है तो पुस्तकालय है, और फाइल है तो, तो जो फाइल है वो किससे कलेक्ट होती है, सॉरी जो डाटा है, डाटा से क्या बनता है, फाइल बनती है, ठीक है। यानी कि यहाँ का बीच का अनुपात निकालना हमें, ठीक है। अगला जो है राज, राज्यपाल जो होता है राज्य का होता है, राज्य राज्यपाल, यानी कि राज्य का क्या होता है, राज्यपाल, और राष्ट्रपति, राष्ट्रपति कहाँ का होता है, देश का, ठीक है। नेक्स्ट है लोकसभा, तो इसका अध्यक्ष है, ठीक है, यानी कि लोकसभा का जो सर्वसर्वे होता है वो कौन होता है, अध्यक्ष होता है। इसी प्रकार राज्यसभा का क्या होगा, उपराष्ट्रपति, यानी कि जो देश का उपराष्ट्रपति होता, होता है वही राज्यसभा का अध्यक्ष भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट है हृदय रोग विज्ञान, देखो हृदय से रिलेटेड है हृदय रोगी विज्ञान, तो मस्तिष्क से है हमारा तंत्रिका विज्ञान, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन, ठीक है। कंपास जहाज़, तो वास्तु यानी कि कंपास जो है जहाज़ में यूज़ किया जाता है वस्तु की सॉरी दिशाओं को देखने मापने के लिए या दिशाओं को पता करने के लिए। इसी प्रकार वास्तु का जो उपयोग होता है वो किस लिए होता है, भूमि पे होता है, ठीक है। अगला है हृदय है कार्डियोलॉजिस्ट, यानी कि जो हृदय का के बारे में जानता है उसको बोलते हैं कार्डियोलॉजिस्ट, और जो वृक्क का होता है वो होता है नेफ्रोलॉजिस्ट, ठीक है। पोलियो जो है वायरस से फैलता है, तो एंथ्रेक्स, एंथ्रेक्स किससे फैलता है, एंथ्रेक्स फैलता है हमारा, ठीक है। जिस प्रकार से पोलियो वायरस से होता है उसी प्रकार एंथ्रेक्स जो हमारा किससे होता है, बैक्टीरिया से होता है, यानी कि जीवाणु से होता है। नेक्स्ट है व्हेल है स्तनपायी है। व्हेल क्या है, स्तनपायी है, ठीक है। व्हेल किस प्रकार का जानवर है, या आप, आप कह सकते हैं मछली है, स्तनपायी है। तो कछुआ क्या है, कछुआ हमारा उभयचर है। उभयचर क्यों है, उभयचर किसको बोलते हैं, यानी कि जो जल और थल दोनों जगह में अपना क्या कर सकते हैं, आवागमन कर सकते हैं या रह सकते हैं, ठीक है, दोनों जगह के लिए अनुकूल है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सत्तावन यानी कि क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मनुष्य जो है स्तनपायी है, तो सर्प किस प्रकार का है, तो मनुष्य जो स्तनपायी है और सर्प हमारा जो है सरीसृप टाइप का है, ठीक है। स्तनपायी किसको बोलते हैं, जो मतलब बच्चे पैदा करते हैं, जैसे मनुष्य हो गए, गाय भैंस वगैरह हो गए, तो ये क्या है, स्तनपायी है, और सर्प जो है सरीसृप है, ठीक है। या इस प्रकार कह सकते हैं मनुष्य स्तनपायी इसलिए है क्योंकि मनुष्य मतलब वे जीव जो अपने बच्चों को पैदा करके उनको दूध पिलाते हैं, ठीक है। जो बच्चे पैदा करके क्या करते हैं, दूध पिलाते हैं, उनको क्या बोलते हैं, स्तनपायी बोलते हैं। और सर्प क्या है हमारा सरीसृप है, यानी कि ये रेंगने वाले जीव हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, यानी कि इसके हिसाब से question number fifty eight, Bharat आम तो न्यूजीलैंड, ठीक है। तो देखिए भारत का जो राष्ट्रीय पक्षी वो सॉरी राष्ट्रीय फल है वो है आम, तो न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय फल क्या होगा, तो है कीवी। देखिए न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी भी कीवी है और राष्ट्रीय फल भी कीवी फ्रूट है, ठीक है, कीवी फ्रूट यानी कि कीवी फल, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं मोर, तो भारत और रीछ जो हमारा, देखिए मोर किस प्रकार से, मोर जो भारत का क्या है राष्ट्रीय प्रतीक है ना, राष्ट्रीय चिन्ह, राष्ट्रीय पक्षी है, तो रीछ इसी प्रकार से, ठीक है दोस्तों। जैसे भारत मोर जो है भारत का राष्ट्रीय पक्षी है या राष्ट्रीय जीव बोल सकते हैं, उसी प्रकार से हमारा रीछ जो है वो कहाँ का है, रूस का राष्ट्रीय जीव है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर एटीन, यानी कि इसके हिसाब से सिक्सटीन, सिक्सटी सॉरी, मरुस्थल मरीचिका, यानी कि मरुस्थल में क्या पाया जाता है, मरीचिका पाई जाती है, ठीक है, या इसको मृग मरीचिका भी कहते हैं, ठीक है। और महासागर में इस प्रकार की क्या पाई जाती है, इस प्रकार अल्नीनो, अल्नीनो पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो है धुआँ, देखिए धुआँ प्रदूषण, यानी कि जब धुआँ होता है तो क्या होता है, प्रदूषण होता है। इसी प्रकार अगर युद्ध होगा तो क्या होगा, युद्ध होगा तो विनाश होगा ना, ठीक है। वैसे विजय भी है, ठीक है, हो सकता है समझौता शांति भी है, लेकिन शांति तो इसका अपोजिट है, लेकिन धुआँ जैसे प्रदूषण, ठीक है, तो उसका जो सटीक मिलेगा युद्ध के उपरांत विनाश ही होगा, ठीक है। अगला जो है बासठ यानी कि ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, प्रभुत्व और आधिपत्य, ठीक है, प्रभुत्व आधिपत्य मतलब इसका दोनों का मतलब होता है किसी पे कब्जा करना, यानी कि ये क्या है, समानार्थी है। तो स्वतंत्रता का क्या होगा, स्वायत्तता, ठीक है, स्वायत्तता यानी कि इस दोनों का मतलब होता है स्वतंत्रता यानी कि फ्रीडम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लास्ट है इसका, इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन है, इक्कीसवां, इक्कीसवां क्वेश्चन है और उस हिसाब से देखा जाए तो हमारा analogy test का तिरसठवां क्वेश्चन है। तो डरावना मनोहर, तो देखिए डरावना का जो विलोम होता है वो क्या होता है, मनोहर होता है। तो विनाशक का क्या होता है, अनपक अनपकारक होता है यानी कि हानिकारक होता है, ठीक है। दोस्तों ये वीडियो कैसे लगी, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो एक स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर करना और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसे लगी। और दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.